हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। तो जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, कल भी मैंने इस चैनल पर वीडियोस अपलोड की थी, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लीज़ चैनल पर विजिट करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vedanta लिमिटेड शेयर के बारे में। तो Vedanta के बारे में एक हमें अच्छी गुड न्यूज़ देखने को मिल रही है। जो इसके शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए ये एक अच्छी न्यूज़ है। Vedanta ने साढ़े तेरह रुपये का सेकंड इंटरिम dividend डिक्लेयर किया है इस साल का। तो चलिए मैं आपको सीधा बीएसई पर जो इन्होंने अपलोड किया है उस पर मैं आपको सीधा लेकर चलता हूं। तो आप यहां देख सकते हैं कि the company on Saturday December 11 2021 have approved second interim dividend of 13.5 per equity share with face value of rupees 1 per share for financial year 2021 amounting to 5019 crores. Means company ने इस साल का दूसरी बार इंटरिम dividend दिया है और अच्छा खासा कंपनी ने ये dividend साढ़े तेरह रुपये का दिया है और कंपनी इस dividend के रूप में 5019 करोड़ रुपए अपने शेयर होल्डर्स को पे करेगी। और जो सबसे ज़रूरी है रिकॉर्ड डेट, तो रिकॉर्ड डेट आप देख सकते हैं, the record date for the purpose of payment of dividend is Saturday December 18 2021। Means अगर आपके पास 18 दिसंबर तक ये शेयर्स आपके पोर्टफोलियो में हैं तो आपके इस इंटरिम dividend लेने के आप हकदार होंगे। तो ये एक अच्छी न्यूज़ Vedanta शेयर में हमें देखने को मिल रही है क्योंकि कंपनी ने इस साल में दूसरी बार इंटरिम dividend दिया है। और जैसा आप सभी को पता है कि पिछले साल मार्च 2020 में ये कंपनी लॉस में चली गई थी, अच्छा खासा कंपनी को लॉस हुआ था, बट उसके बाद जो इस साल से इसकी परफॉर्मेंस में सुधार आया है और इसके जो रिजल्ट्स आए हैं वो काबिले तारीफ़ हैं और इसी वजह से कंपनी ने दूसरी बार इस साल का dividend अपने शेयर होल्डर्स को दिया है। तो दोस्तों, अब इसके बाद क्वेश्चन ये माइंड में आ रहा है कि क्या अब हम Vedanta लिमिटेड के शेयर को अभी खरीदारी करें, क्योंकि कुछ लोग जो dividend की अमाउंट है उसको देख के काफ़ी एक्साइट हो जाते हैं और ये सोचते हैं कि अभी सिर्फ एक वीक का ही रिकॉर्ड डेट का टाइम है, हम, हम इसको ख़रीद लेते हैं और जब dividend मिल जाएगा तब हम इसको सेल कर देंगे। तो बट मेरे हिसाब से ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आपको कभी भी जो dividend है उसको देखकर किसी शेयर में बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो dividend होता है या बोनस होता है, स्प्लिट होता है, ये एक साइड डिसीज के रूप में काम करती हैं। मेन हमारा फोकस जो कंपनी है उसके प्राइसिंग पर होना चाहिए और उस कंपनी का जो बिजनेस है उसके जो प्रॉफिटेबल प्रॉफिटेबिलिटी है, ये चीज़ें हमें देखनी चाहिए। तो Vedanta में भी हम पहले इस कंपनी के बिजनेस, प्रॉफिटेबिलिटी, इन चीज़ों को चेक करेंगे, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि क्या हमें Vedanta में बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर मैं पिछले एक दिन की परफॉर्मेंस की बात करूं तो आप देख सकते हैं कल ये लगभग फ्लैट ही हमें बंद होता हुआ दिखा था। अगर मैं पिछले एक मंथ की बात करूं तो एक मंथ में इस कंपनी ने 21% के रिटर्न्स दिए हैं। और अगर मैं इस साल की बात करूं तो इस साल में अच्छा खासा 118 मीन्स डबल से भी ज़्यादा अपने शेयर होल्डर्स का पैसा इस कंपनी ने करके दिया है। तो चलिए अब मैं आपको इस कंपनी के फाइनेंशियल्स दिखाता हूं। तो आप यहां देख सकते हैं इस कंपनी का मार्केट कैप 1,29,990 करोड़ है, मीन्स ये एक लार्ज कैप कंपनी है। अगर मैं 52 वीक हाई की बात करूं तो 386 इसका 52 वीक हाई है और अभी ये 350 के प्राइस पर चल रहा है। आगे दोस्तों मैं आपको जो इसके इम्पोर्टेंट प्रॉफिट और लॉस के बारे में दिखाना चाहूँगा तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास मार्च 2010 से डाटा अवेलेबल है। मार्च 2010 में कंपनी का प्रॉफिट छब्बीस सौ उनतीस करोड़ होता था, जो 2011 में बढ़कर 4222 करोड़ हुआ। उसके बाद 12 में डाउन आया छब्बीस सौ छियानवे करोड़, 13 में उसके बाद और डाउन आया 2280 करोड़, 14 में बासठ सौ निन्यानवे करोड़, 15 में आप देख सकते हैं कंपनी खतरनाक लॉस में आ गई थी 15,646 करोड़ के। 16 में भी चीज़ें रिपीट हुई, लॉस 12,270 करोड़ का। 17 में प्रॉफिट में आई उनहत्तर सौ अट्ठावन करोड़, 18 में फिर 10,342 का प्रॉफिट, फिर प्रॉफिट डाउन होता है 19 में 7,065 करोड़, 20 जो मैं आपको बार-बार बोल रहा था 20 में छियासठ सौ चौंसठ करोड़ रुपए के लॉस में चली गई थी। बट उसके बाद अभी जो 21 में 11,602 करोड़ का प्रॉफिट, मीन्स पिछले 2-3 साल में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इसने इस साल में अभी तक अर्न किया है। तो मीन्स इस साल के जो इसके क्वार्टर्स हैं वो बहुत ही इम्प्रेसिव हमें देखने को मिल रहे हैं। वहीं दोस्तों एक important factor share holding pattern के बारे में मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये चीज़ मुझे इस कंपनी में सबसे ज़्यादा इम्प्रेसिव लगी है। आप प्रमोटर्स की होल्डिंग देख सकते हैं। प्रमोटर्स पहले, अगर मैं पिछले सितंबर की बात करूं, यदि सितंबर में 2020 में 50% सिर्फ प्रमोटर्स होते थे, उसके बाद दिसंबर में प्रमोटर्स ने सीधा 5% की हिस्सेदारी बढ़ाई। और अगर आज की मैं बात करूं तो सितंबर 2021 में 65% प्रमोटर्स के पास इस शेयर में अभी शेयर्स अवेलेबल हैं। मीन्स आप देख सकते हो 50% से पंद्रह पैंसठ परसेंट पर उठना मीन्स 15% प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है। तो दोस्तों ये करोड़ों शेयर्स हैं जो प्रमोटर्स ने अपनी ही कंपनी के बाय किए हैं। एफ आईज़ की बात करूं तो 8.69% है, डी आईज़ 11.93% है, पब्लिक 13.88 और अदर 0.32%। दोस्तों जब भी किसी कंपनी में जो प्रमोटर्स होते हैं वो अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते हैं तो वो कंपनी के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ होती है, क्योंकि प्रमोटर्स को सबसे जो मेन न्यूज़ है, सबसे पहले जो चीज़ें हैं वो प्रमोटर्स को पता लगती हैं। तो प्रमोटर्स ने इस कंपनी में अच्छा खासा माल उठाया है और अभी उसका जो हमें रिजल्ट है वो इन क्वार्टर्स के रिजल्ट में देखने को मिल रहा है। आप क्वार्टर्स के रिजल्ट देख सकते हो, कंपनी ने पिछले दो क्वार्टर्स में धमाकेदार रिजल्ट पेश किए हैं और उन्हीं रिजल्ट्स के अब कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है। इसी वजह से कंपनी ने इस साल दूसरी बार अपने निवेशकों को इंटरिम dividend डिक्लेयर किया है। तो दोस्तों ये एक अच्छी अपडेट Vedanta SHARE जो होल्डर्स हैं उनके लिए आई हुई है। पहले तो आपको पता होगा कि इस शेयर में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हुई थी, कंपनी डीलिस्ट की भी कुछ दिक्कतें आ रही थी और कंपनी पहले ये निफ्टी फिफ्टी में भी होती थी, तो ये चीज़ें तो मीन्स चलता रहता है। बट अभी अगर मैं फ़िलहाल की कंडीशन की बात करूं तो अभी Vedanta SHARE होल्डर्स के लिए ये अच्छी चीज़ें चल रही हैं, कंपनी प्रॉफिट में है, इंटरिम dividend बार बार दे रही है, तो इन फ्यूचर भी इसमें अच्छा खासा ही हमें जो मूव है वो देखने को मिल सकता है। तो अभी फ़िलहाल के मैं कंडीशन की बात करूं तो अभी जो लोग मीन्स Vedanta SHARE hold share में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अभी के परफॉर्मेंस के हिसाब से तो अच्छा खासा कंपनी ग्रो कर रही है। और अगर आप इसमें निवेश करना चाहते हो तो प्लीज़ आप अपनी भी स्टडी कीजिए और अपने financial advisor से इसके बारे में डिस्कस कीजिए। तो दोस्तों ये एक अपडेट थी जो मुझे इस वीडियो में आपको देनी थी। तो वीडियो आपको कैसी लगी ये ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।